नमस्कार, HDV News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। लोकसभा चुनाव बेहद नजदीक है और इसी बीच आपको बता दें कि BJP लगातार ये नारा दे रही है कि अब की बार 400 पार, और ये नारा जो है वो अब से नहीं पिछले कुछ महीनों से दिया जा रहा है ताकि लोगों की जुबान पर ये नारा जो है वो कहीं ना कहीं चुनाव तक आता रहे कि अब की बार 400 पार। लेकिन लोगों के लिए जो है ये नारा बनाया गया, इसका इतना इफेक्ट देखने को मिलेगा शायद ये BJP ने भी नहीं सोचा होगा। जी हां, ये नारा जो लगाया जा रहा है अब ये किसने दोहरा दिया है? ये दोहरा दिया है किसी और ने नहीं बल्कि Congress party के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने। और कहां पर दोहराया है? सदन के अंदर, संसद के अंदर, जी हां, राज्यसभा के अंदर। और इस समय ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। आइए आपको विस्तार पूरे पूरा बताते हैं कि आखिरकार कहा क्या मल्लिकार्जुन खड़गे ने। सब जानते हैं कि बजट सत्र की शुरुआत हो चुकी है और मोदी 2.0 जो सरकार कही जाती है, आखिरी सत्र है इनका। अब यहां पर मल्लिकार्जुन खड़गे भाषण दे रहे थे और उस समय प्रधानमंत्री narendra modi भी वहां पर मौजूद थे राज्यसभा में, साथ ही साथ जेपी नड्डा वहां पर थे और पीयूष गोयल वहां पर थे, अनुराग ठाकुर, तमाम नेता वहां पर मौजूद थे। इसी बीच मल्लिकार्जुन खड़गे बोलते हैं कि आपका इतना बहुमत है, आप तो पहले 330, 34 थे, अब ये तो 400 पार हो रहा है। तो यानी कि अपोजिशन जो इस टाइम पे BJP का सबसे मेन जो राइवलरी पार्टी है वो congress party है। तो यानी कि अब उनके जब राष्ट्रीय अध्यक्ष मान रहे हैं कि अब तो 400 पार हो रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि आने वाले लोकसभा चुनाव में क्या नतीजे आने वाले हैं। तो सवाल यहां यह उठता है, क्या Congress ने पहले ही हार मान ली है? तो फिर Rahul gandhi वो यात्रा निकाल क्यों रहे हैं? बहरहाल जैसे ही यहां पर यह स्टेटमेंट देते हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, 400 पार हो रहा है, पूरी की पूरी राज्यसभा तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठती है। हर जगह जो है शोर जो है वो यहां पर शुरू हो जाता है। और इसी बीच आपको बता दें, फिर से मल्लिकार्जुन खड़गे बोलने का प्रयास करते हैं, अरे 400, अरे 400, लेकिन वो तालियों की गड़गड़ाहट के बीच उनकी आवाज वहां पर जो है कम रह जाती है। फिर वो फिर से बोलते हैं कि सर मेरा दावा है ये लोग ठहर के चुन के आने दो, पहले इनको पहले भेजो तब मालूम होगा, ये सब मोदी की कृपा से जो है यहां पर तालियां बजाने आए हैं। फिर आगे कहते हैं ये मोदी की कृपा से आए हैं तो तालियां बजा रहे हैं। तो यानी कि क्या मल्लिकार्जुन खड़गे जी आप ये मान चुके हैं, इसीलिए आपने स्टेटमेंट दी है कि ये जो है मोदी की कृपा से आए हैं इसलिए तालियां बजा रहे हैं। तो यानी कि आप मानते हैं कि जो इस टाइम पर कहा जाता है पूरी दुनिया में सबसे बड़ा कोई इस समय पॉलिटिशियन है, सबसे ज्यादा किसी का क्रेज है, सबसे ज्यादा किसी की पब्लिसिटी है, वो narendra modi है। लेकिन आप ही की पार्टी के नेता इस चीज को झुठलाते रहते हैं। चलिए, आपने तो कम से कम मान लिया कि pm modi का इतना वर्चस्व है कि उनकी कृपा से यहां पर सांसद बन करके पहुंच रहे हैं, चाहे फिर वो लोकसभा हो चाहे फिर वो राज्यसभा हो। तो फिर कम से कम अपनी पार्टी के वो IT cell वालों को, यही बता दीजिए जो लगातार ये तुलना करते रहते हैं सोशल मीडिया पर Congress के जो है यहां पर ऑफिशियल जो पेजेस हैं उस पर डालते रहते हैं कि Rahul gandhi से मोदी डर गए, Rahul gandhi का चेहरा इतना बढ़ गया है, Rahul gandhi जो है वो इतने बड़े नेता हैं, मोदी उनके सामने कुछ नहीं है, मोदी डरपोक हैं। लगातार ये सोशल मीडिया Congress की जो टीम है वो यही चीजें तो डालती है। तो कम से कम मल्लिकार्जुन खड़गे जी उनको तो समझा दीजिए जाकर के कि वो इस तरीके की पोस्टें ना डालें, नहीं तो फिर अब फिर से मार्केट में मीम आने लगेंगे जिसमें एक तरफ आपका ये स्टेटमेंट चल रहा होगा जो आपने राज्यसभा के अंदर दिया है और दूसरी तरफ जो congress party के आपके जो IT cell का काम करते हैं वो यहां पर जो Rahul gandhi को बहुत बढ़ चढ़कर दिखाते हैं मोदी के सामने, वो फिर मीम से आप ही ट्रोल होंगे। बहरहाल आगे सुनिए क्या कहा यहां पर मल्लिकार्जुन खड़गे ने। आगे कह रहे हैं कि हम देखो एमएलए लड़े, एमपी लड़े, आखिरी वक्त राज्यसभा में है, तो ये भी वो मान रहे हैं कि आखिरी वक्त राज्यसभा में है। फिर आगे कह रहे हैं कि यहां के लोग तो पूरा मोदी जी के आशीर्वाद से ही आए हैं। तो देखिए यहां पर जो आज कहा है मल्लिकार्जुन खड़गे ने, यानी कि सत्य को वो यहां पर मान रहे हैं, मोदी जी के वर्चस्व को मान रहे हैं, उनकी पावर को मान रहे हैं। और वहीं दूसरी तरफ इन्हीं की पार्टी के नेता हैं वो तो कहते रहते कि Rahul gandhi ही सबसे बढ़कर नेता है, मोदी तो डर गए हैं Rahul gandhi से। बहरहाल आपस में ही इतना विरोधाभास है। अब इसके बाद जो है स्टेटमेंट्स आना शुरू हो गई हैं। प्रवेश साहिब सिंह वर्मा जो सांसद है पश्चिमी दिल्ली से, उन्होंने यहां पर सोशल मीडिया पर डाला है कि Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को भी पता है अब की बार 400 पार, फिर एक बार मोदी सरकार। लगातार अलग अलग जगह जो है यहां पर ये इस समय स्टेटमेंट चल रही है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि अगर आप उस वीडियो को देखेंगे जब मल्लिकार्जुन खड़गे ये स्टेटमेंट देते हैं, उस समय आप रिएक्शन देखिए प्रधानमंत्री narendra modi का, वो रिएक्शन जो है, रिएक्शन काफी ज्यादा इस टाइम पर वायरल हो रहा है। जैसे बाकी सब तो तालियों की गड़गड़ाहट वहां पर गूंजी उठी है, साथ ही साथ जो ठहाके वहां पर लगाए जा रहे हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे जो बोल रहे हैं, और उस टाइम पर आप देखिए कि narendra modi प्रधानमंत्री जो इस समय है वो कितने खुश नजर आ रहे हैं, क्योंकि सामने इस टाइम पर congress party के राष्ट्रीय अध्यक्ष तो मल्लिकार्जुन खड़गे हैं। तो जब वो इस चीज को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि ये 400 पार की बात कर रहे हैं, तो चलिए 400 आती है नहीं आती है वो बात की बात है, आंकड़ा तो 272 का चाहिए। और ये तो मल्लिकार्जुन खड़गे खुद ही कह रहे हैं कि 330 34 इनके आ रहे थे, अब तो वो ये 400 की बात कर रहे हैं, 400 पार आ रहा है। बहरहाल इसी बीच अगर बात की जाए तो गजेंद्र सिंह शेखावत, उनकी स्टेटमेंट सामने आई है। गजेंद्र सिंह शेखावत जो केंद्र सरकार में इस समय मंत्री हैं, उन्होंने कहा है कि Congress अध्यक्ष ने बता दिया है मोदी सरकार अब की बार 400 पार। लेकिन आगे ये भी कहा है उन्होंने, गजेंद्र सिंह शेखावत ने, कि खड़गे जी के इस वास्तविक विचार का मैं सम्मान करता हूं, जबकि इसके बाद वह सफाई में अब जो बोलेंगे वो अपनी ही जुबान को झुठलाने की कोशिश होगी। तो गजेंद्र सिंह शेखावत ने एक कदम और आगे बढ़ करके बोला है कि अब क्या होगा, अब इनको जो है कहा जाएगा कि ये आपने गलत कह दिया, अब आप इसका सफाई दो, स्पष्टीकरण दो, आप बोल दो कि हाँ ठीक है, वो गलती से वो लैंग्वेज इशू है तो इसलिए मैंने बोल दिया। तो यही गजेंद्र सिंह शेखावत ने पहले ही कह दिया कि अब ये जो भी सफाई देना चाहे, सच तो इन्होंने बता दिया, जो भी सफाई देना चाहे वो अपनी ही जुबान को जुठलाने की कोशिश होगी यहां पर मल्लिकार्जुन खड़गे की। तो देखिए, एक तरफ जहां BJP लगातार अपने कैंपेन में लगी हुई है कि 400 किसी तरीके आए जाए, और जो बिहार में हुआ ये भी इसका एक उदाहरण है। उसके अलावा अगर बात की जाए विपक्ष की, जो विपक्ष ये कोशिश कर रहा है, लेकिन एकजुट यहां पर अगर देखें तो विपक्ष तो एकजुटता की जो बात कर रहा था वो तो पूरी तरह से बिखर चुका है। इस जो विपक्ष जो यूपीए था उसी का नाम बदल करके आईएनडीआईए किया, उसकी जो है नींव घूम घूम करके नीतीश कुमार ने डाली, वो नींव डालने वाले ही जब अलग हो गए, उन्हीं का जब सम्मान नहीं किया गया तो आप समझ सकते हैं यहां पर नीतीश कुमार ने ही पूरे देश भर में जाकर के सबको इकट्ठा किया, उन्हीं का सम्मान नहीं किया गया, उन्हीं को बाहर कर दिया गया, ना उनको कन्वीनर बनाया गया। उसके अलावा अगर बात की ना वो सम्मान दिया गया, तो इसीलिए वो हट गए। उधर ममता बनर्जी की अगर बात करें वो तो पहले ही ऐलान कर चुके, वो तो अलग लड़ेंगी। इधर भगवंत मान ऐलान कर चुके, वो अलग लड़ेंगे तेरह सीटों पर पंजाब में। तो ये पहले ही इतना बिखरा हुआ है, पहले ही एकजुट नहीं है कहीं पर भी, तो उसके बाद कैसे जो है एकजुट होकर चुनाव लड़ेगा। और अब तो ये खुद congress party, खुद मल्लिकार्जुन खड़गे मान रहे हैं कि मोदी के आशीर्वाद से यहां सांसद पहुंच रहे हैं, मोदी के नाम से यहां पर पहुंच रहे हैं, यानी कि आपने इस चीज को एक्सेप्ट कर लिया है कि मोदी का नाम आज केवल भारत में नहीं, मोदी के नाम का डंका पूरी दुनिया में बजता है। और ये लोग तो लगातार कहते रहते हैं, लेकिन अपोजिशन के मुंह से ये काफी कम सुनने को मिलता था, कुछ ही नेताओं की तरफ से सुनने को मिलता था, और उसमें से अधिकतर नेता आज जो है वो पार्टी का दामन छोड़ चुके हैं। बहरहाल अब यहां पर मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी एक्सेप्ट कर लिया। अब देखना होगा कि इसके बाद क्या स्टेटमेंट आती है, इसके बाद अब Rahul gandhi क्या करेंगे। वो तो क्योंकि यात्रा पर निकले हुए हैं, पिछली बार भी यात्रा पर निकले थे, ठीक है, कर्नाटक में जीत प्राप्त हुई थी, उसके बाद क्या हुआ, राजस्थान हाथ से निकल गया, छत्तीसगढ़ हाथ से निकल गया, मध्य प्रदेश में इतने बड़े बड़े दावे कर करके आए थे, क्या हुआ, मध्य प्रदेश भी सरकार नहीं बना पाए। और अब ये जो कह रहे हैं कि हम तो न्याय करने निकले हैं, भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं, अरे आप ही की पार्टी के नेता, आप ही की पार्टी के सांसद, वो तो दूसरे देश की मांग कर दिया अब उन्होंने। वो कह रहे हैं कि नहीं, साउथ india ज्यादा टैक्स देता है, वो, वो टैक्स का पैसा जो है नॉर्थ india में लगता है, दूसरा देश दे दो। ये असलियत है congress party की, ये असलियत निकल करके सामने आती है और आप उन पर कोई एक्शन नहीं लेते हैं। बहरहाल इस वक्त की बड़ी खबर यही, संसद के बजट सत्र में मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से जो कहा गया और उसके बाद pm modi का जो रिएक्शन है वो इस समय काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर वीडियो जो है वो वायरल हो रहा है, जो Congress अध्यक्ष भी मान रहे हैं कि अब की बार 400 पार जो है वो मोदी जी के आशीर्वाद से यहां पर होने वाला है। बहरहाल आपका क्या कहना है इस पूरे मामले पर, पूरी खबर पर आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहें HDV News के साथ। धन्यवाद।